नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से। सप्ताह के सात दिन हर किसी न किसी देवी देवताओं को समर्पित होता है। इसी प्रकार शनिवार के दिन शनि महाराज को समर्पित है। शनि देव को निर्णायक ग्रह कहे जाते हैं। इनके कुदृष्टि से बड़े बड़े देवी देवता भी बच नहीं पाए तो हम साधारण मनुष्यों की क्या बात। शनि महाराज को निर्णायक ग्रह कहे जाते हैं। ये हमारे कर्मों के अनुसार हमें अच्छे फल प्रदान करते हैं। अगर हम गलत कर्म करते हैं तो ये हमें बुरे परिणाम भी देते हैं। तो आज के इस वीडियो में शनिवार के दिन किए जाने वाले संपूर्ण जानकारी बताऊंगा। वीडियो को ध्यान से देखना। अगर वीडियो में बताए गए जानकारी पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। आप में से अधिकतर लोग कमेंट करते हैं, गुरुजी शनिवार के दिन किए जाने वाले उपाय बता दी बता दीजिए। तो शनिवार को सूर्यास्त के समय काले घोड़े की नाल या नाव के किल की अंगूठी बनवा करके अगर मध्यमा उंगली में धारण करते हैं तो बिल्कुल ही शनि की कुदृष्टि, शनि के साढ़े साथी अढ़ैया लगी तत्काल समाप्त हो जाती हैं। शनिवार के दिन अगर हो सके तो शनिवार के दिन काला कपड़ा, लोहे के बर्तन, काले तिल, कंबल, उड़द की दाल ये दान जरूर करें। इसे शनि के जो कुदृष्टि है, शनि के जो साढ़े साथी हैं, अढ़ैया हैं, अब के जीवन में शनि के कारण आपके जीवन आगे बढ़ नहीं पा रहे हैं, रुक गए हैं, तो ये उपाय अवश्य करना बहुत लाभ मिलते हैं। शनिवार को कौन सा टोटका करना चाहिए गुरुजी बताइए। तो शनिवार के दिन किसी भी चीज के अगर बुरे फल आपको शनि महाराज आपको प्रदान करें, शनि सब काफी परेशान हो चुके हैं, आपको समझ में नहीं आ रहे, ज्योतिष के पास जाते हैं लेकिन फिर भी लाभ नहीं मिल पा रहे, तो शनिवार के दिन एक काम करना, काले कुत्ते को सरसों तेल में लगी हुई रोटी किसी भी काले कुत्ते को खिला देना शनिवार के दिन, तो शनि दोष समाप्त हो जाते हैं। जबरदस्त ये पावरफुल टोटका है। शनिवार के दिन क्या ना करे, तो शनिवार के दिन शराब बिल्कुल ही मत पीने से घातक माना जाता है। और पूर्व, उत्तर और ईशान दिशा में यात्रा भी शनिवार के दिन हमारे धर्मशास्त्रों में कहे गए यात्रा नहीं करना चाहिए। लड़के को शनिवार के दिन ससुराल नहीं भेजना चाहिए, क्योंकि इससे लड़के के जीवन में काफी तनाव पैदा, पैदा होता है, बाद में पारिवारिक जो जीवन होती काफी कष्ट से गुजरती हैं। अभी तक वीडियो लाइक नहीं की तो लाइक जरूर कर देना। शनिवार के दिन तेल, लकड़ी, कोयला, नमक, लोहे या लोहे के वस्तु का क्रय विक्रय नहीं करना चाहिए, अर्थात लेन देन नहीं करना चाहिए, अन्यथा बाद में चल करके हमें जो है काफी हमारे साथ अनिष्टा हो सकते हैं। शनिवार के दिन क्या किया जाता है, तो शनिवार के दिन शनिदेव को समर्पित है, इसलिए शनिवार के दिन शनिदेव की जो है विधि विधान से आप पूजा कर सकते हैं। शनि को काफी अच्छा ग्रह कहे जाते हैं, ये कभी किसी को बुरे परिणाम नहीं देते, ये कर्मों के अनुसार ही हमें फल प्रदान करते हैं, इसलिए इसे न्याय का देवता भी कहे जाते हैं। शनिवार के दिन सुबह उठ करके क्या करना चाहिए बताइए गुरुजी, आप में से अधिकतर लोग पूछते हैं। तो सुबह जल्दी उठ करके शनिवार के दिन सर्वप्रथम आपको स्नान कर लेना, इसके बाद शनि मंदिर में जा करके घी का दीपक जलाना चाहिए, फिर शनि मंदिर में जा करके सरसों के तेल का दीपक जलाना चाहिए। अगर आप ऐसा नहीं कर पाते तो शनिवार के दिन पीपल पेड़ के नीचे में जाइए और दीपक जला दीजिए। शनिवार को कपूर जलाने से क्या होता है बताइए, तो धर्मशास्त्रों में कहे गए हैं कि कपूर को हर रोज सभी प्रकार के देवी देवताओं के लिए जरूर जलाना चाहिए, अक्षत पुण्य की प्राप्ति होता है। फिर भी अगर शनिवार के दिन आप कपूर जलाते हैं तो इससे कर्ज से मुक्ति मिलती है, हमें आरोग्य की प्राप्ति होता है। शरीर अगर घर में नकारात्मक ऊर्जा वो दूर हो जाते हैं, शरीर में नकारात्मक ऊर्जा वो भी जड़ से समाप्त हो जाते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले और भी जानकारी बताने से पहले सभी दर्शकों से गुजारिश करना चाहूंगा, कमेंट बॉक्स में अभी तक जय शनिदेव नहीं लिखे हैं तो लिख दीजिए, क्योंकि शनि महाराज बहुत ही जल्दी प्रसन्न होती है, इसको प्रसन्न करना बहुत ही आसान है। शनिवार संबंधित संपूर्ण जानकारी बताऊंगा, यह जानकारी आपके जीवन बदलेंगे, आपके तकदीर को संवारेंगे। देखिए, प्राचीन ज्ञान चैनल का एक ही मकसद है जनहित एवं जन कल्याण करना। इसलिए आप सभी लोगों को वह सरल हम आसान उपाय बताते हैं, सरल विधि बताते हैं, जिससे आपका भला हो, आपका कल्याण हो। कोई भी आपके मन में अगर कोई प्रश्न हो, कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में पूछे, नेक्स्ट वीडियो में आपके द्वारा पूछे गए सवाल की वीडियो बनाकर के जानकारी साझा की जाएगी। शनिदेव को खुश कैसे करें बताइए गुरुदी गुरुदेव। तो शनिदेव को प्रसन्न करने के लिए बहुत सारे उपाय, जैसे कि आप जो है दान दाता बने, यानी कि कुछ ना कुछ चीज लोगों को दान करना शुरू कर दे, इससे शनि प्रसन्न होते हैं। शनि जी के जो है यंत्र घर में स्थापित करें, इससे भी शनि प्रसन्न होते हैं। शनि मंत्र का जाप करें, इससे भी शनि प्रसन्न होते हैं। जो कुत्ते को रोटी खिलाना प्रत्येक शनिवार के दिन शुरू कर दीजिए, इससे शनि की भी कृपा प्राप्त होता है। हनुमान जी की आराधना करने से भी शनि की कृपा प्राप्त होता है और भगवान शिव की भी पूजा करने से शनिवार के दिन शनिदेव की कृपा प्राप्त होता है, क्योंकि जो शनि महाराज हैं ये भगवान शंकर के शिष्य हैं। शनि को क्या क्या घर में नहीं लाना चाहिए, ध्यान से सुनिए। तो शनिवार को लोहे का बना सामान बिल्कुल ही घर में खरीद करके मत लाना। ऐसा माना जाता है कि शनिवार को लोहे का सामान खरीद करके घर में लाने से शनिदेव नाराज होते, क्योंकि लोहे की लोहे का जो स्वामी कौन है? शनि महाराज। जो लोहे धातु है ये शनि का धातु है, इसलिए इस दिन हो सके, मैं पहले भी वीडियो में बताया कि लोहे का क्रय विक्रय नहीं करना चाहिए। सुबह उठते ही क्या नहीं देखना चाहिए शनिवार के दिन, तो ध्यान से सुनिए, शनिवार के दिन सुबह उठते आपको क्या नहीं देखना है। ऐसे धार्मिक मान्यता है कि सुबह उठ करके तुरंत शनिवार के दिन अपने चेहरे नहीं देखना चाहिए, ऐसा करना अशुभ माना जाता है, क्योंकि अगर आप शनिवार के दिन सुबह उठ करके तत्काल अपने चेहरों को देख लेते तो सारे दिन खराब गुजरते हैं, अपमान महसूस होते हैं और इस दिन आपके कोई भी कार्य सफल नहीं होते। सुबह उठ करके जंगली जानवर की भी तस्वीर घर में नहीं लगाना चाहिए, नहीं देखना चाहिए। सुबह उठ करके जंगली जंगली जानवर की तस्वीर देखते हैं तो ऐसा माना जाता है इससे वाद विवाद होने की शनिवार के दिन संभावना बढ़ जाती है। सुबह उठ करके स्वयं की परछाई भी नहीं देखना चाहिए, माना जाता है कि परछाई देखने से जो अज्ञात भय होता है ये तनाव की प्राप्ति होता है। शनिवार के दिन दीपक कब जलाना चाहिए? शनिवार के दिन जो है दीपक जला सकते हैं शाम के समय में। आप में से अधिकतर लोग ये पूछते हैं कि गुरुजी शनिवार के दिन तकिए के नीचे लौंग रखने से क्या होता है। वैसे हमारे धर्मशास्त्रों में कई बार मैं टोने टोटके के बारे में जानकारी बताता हूँ, उसमें भी बताता हूँ जो लहसुन है, जो लौंग है, ये बहुत ही पावरफुल चीज माने गए हैं। लहसुन के गंध के कारण नकारात्मक चीज इनके पास में नहीं आती। लहसुन को नकारात्मक चीज को समाप्त करने वाला बहुत ही पावरफुल एक प्रकार की जड़ी हम बोल सकते हैं। तो ऐसा कहते हैं कि तकिए के नीचे लहसुन रखने से, तकिए तकिए के नीचे लौंग रखने से ये ऊर्जा का संचार करता है, ये निगेटिव एनर्जी को खत्म करता है, जिससे अच्छी नींद आती है।
अगर आपको बुरे सपने आते तो शनिवार के दिन भगवान शनि महाराज का ध्यान कर लीजिए, शनि महाराज की पांच बार बीज मंत्र का मंत्र को पढ़ लीजिए। वीडियो के आखिरी में बीज मंत्र बताऊंगा। फिर तकिए के नीचे में आप जो है लौंग रखिए तो जो बुरे सपना आते हैं, बुरे सपना आना बंद हो जाते हैं। या फिर जो लोग क्या कभी कभी रात में उठ जाते हैं, बुरे सपने आते तो डर लगने लगते हैं, तो आप जो है तकिए के नीचे में लौंग रखना शुरू कर सकते हैं, नकारात्मक चीजों से आपको बचाएंगे। दीपक में लौंग डालने से क्या होता है, देखिए दीपक में लौंग डाल करके अगर आप ये जलाते हैं तो ये घर में नकारात्मक चीजों को समाप्त करते हैं, घर में नकारात्मक ऊर्जा फैलने नहीं देते, घर में हमेशा पॉजिटिव ऊर्जा बिखरते हैं, घर में सीधा सदा सकारात्मक ऊर्जा बिखरते हैं। इससे घर के वातावरण स्वच्छ एवं साफ बने रहते हैं और घर में सभी जो घर में रहने वाले लोग हैं सभी लोग निरोग रहते हैं, अच्छे रहते हैं। गुरुजी ये बताइए शनिवार के दिन लौंग जलाने से क्या फायदा? वही है कि शनिवार के दिन अगर आप लौंग जलाते हैं तो घर में काली विद्या नहीं लगती। अगर किसी ने तंत्र विकार कर दिए तो अगर आप प्रत्येक शनिवार के एक नियम बना लीजिए लौंग जलाने का, तो जो तंत्र विकार है, मंत्र विकार है, कोई शत्रु आपको अनावश्यक परेशान करते हैं, घर में तंत्र विकार छोटे बच्चे को कर देते तो सारे समस्या जड़ से समाप्त हो जाते हैं शनिवार के दिन लौंग जलाने से। शनिदेव की सबसे प्रिय राशि कौन है? तो धर्मशास्त्र ऐसा कहते हैं कि शनि महाराज की वैसे तो जो राशि है वो कुंभ है। शनि महाराज की ज्योतिष शास्त्र में शनिदेव को दो राशि का स्वामी प्राप्त है, दो राशि के स्वामी जैसे मकर राशि, कुंभ राशि है। इसके साथ ही तुला जो राशि है ये शनि की उच्च राशि, मेष राशि को भी शनि की नीच राशि माना गया। लेकिन ज्योतिष शास्त्र कहते हैं शनि की जो प्रिय राशि है वह है तुला। क्या शनि शनि महाराज की फोटो हम घर में रख सकते हैं? बिल्कुल ही शनि महाराज की फोटो आप अपने घर में रख सकते हैं, इनकी पूजा कर सकते हैं। बस शनि महाराज की मूर्ति घर में नहीं रखना चाहिए, शास्त्रों में ऐसा कहे गए हैं। अगर आप शनि महाराज के यंत्र रखते हैं फिर इसे उत्तम माना जाता है। शनि की फोटो के बजाय शनि की यंत्र की जो पूजा करते हैं इसे ज्यादा महत्व कहे गए हैं। क्या शनिवार को, हाँ ध्यान से सुनिए, आप में से अधिकतर लोग पूछते हैं क्या शनिवार को हम दही खा सकते हैं, दूध पी सकते हैं? तो देखिए, अब चाहे शनि अमावस्या हो चाहे शनिवार के दिन पड़े हो, इस दिन दूध या दही का सेवन मत करना। इससे अगर आपको जीवन में काल सर्पा दोष लगा हो, भयंकर और परिणाम देने लगते हैं, इससे जीवन में बहुत ही कष्ट आते हैं। अगर आप दूध पीना चाहते हैं, दही खाना ही चाहते हैं, थोड़ा से उसमें क्या कर दीजिए, आप जो हल्दी मिला लीजिए, रंगा लीजिए, इसके बाद जो है आप इनका सेवन कर सकते हैं, प्रयोग कर सकते हैं। शनिवार को काला कपड़ा मत पहनना मत पहनना, इस बात का विशेष ध्यान रखना। शनिवार के दिन क्या खरीदना शुभ होता है? तो शनिवार के दिन ध्यान से सुनिए, आपको क्या खरीद करके लाना चाहिए जो कि बहुत ही शुभ कहे गए हैं। तो शनिवार के दिन पूजा का सामान, कपड़े या फिर जो फर्नीचर के सामान, इसे खरीदना बहुत ही शुभ कहे गए हैं। इसके साथ ही अगर कोई भी व्यक्ति शनिवार के दिन कौन सी पूजा का सामान खरीदना है तो शनि महाराज की पूजा का सामान खरीदना है। बाकी देवी देवताओं के लिए पूजा का सामान खरीदना चाहते हो शनिवार के दिन मत खरीदना। इस दिन सरसों का तेल, तिल का तेल, जो है तिल का तेल, नमक भी नहीं खरीदना चाहिए। आप सभी दर्शकों को जरूर पता होगा।
क्या महिलाओं को शनिवार शनिदेव की पूजा करना चाहिए? बिल्कुल ही महिला भी शनिदेव की पूजा कर सकती हैं। शनिवार को कोई भी माता बहनें चाहे तो शनि की पूजा कर सकती है। बस शनि महाराज को आपको छूना नहीं, इनके फोटो हैं, इनके जो तस्वीर है, इनके मूर्ति है, इसे छूना नहीं। धर्म शास्त्र के मुताबिक महिलाओं को शनि, अगर आप शनि महाराज की मूर्ति को छू देते हैं तो नकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव का सामना करना पड़ता है। शनि महाराज जल्दी दंडित करते हैं। आप पूजा कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। शनिवार को पीपल में जल कितने बजे चढ़ाना चाहिए? तो शनिवार के दिन ध्यान से सुनिए, पीपल के वृक्ष पर जो है सूर्योदय के बाद ही शनिवार के दिन जल चढ़ाना चाहिए, जिससे आपके ऊपर माता लक्ष्मी की कृपा दृष्टि सदा बनी रहे। पुराने के अनुसार जो व्यक्ति पीपल के वृक्ष की शनिवार के दिन परिक्रमा करते हैं उसके सभी प्रकार की मनोकामना की पूर्ति होती है, साथ ही शत्रु का भी जो है नाश होता है। पीपल के नीचे में कौन से तेल का दीपक जलाना चाहिए शनिवार के दिन? तो पीपल पेड़ के नीचे में शनिवार के दिन अगर आप चाहते हैं कि शनि महाराज आपके ऊपर प्रसन्न हो जाएं, आपके ऊपर अपनी अच्छी कृपा दृष्टि बरसाएं, आपके जीवन में धन का भावना हो, आप शनि महाराज को अपना इष्ट मानते हैं, उनके कृपा प्राप्त करना चाहते हैं, तो नित्य शनिवार को शाम के समय में पीपल पेड़ के नीचे में आप जो सरसों के तेल का दीपक जलाइए, इससे शनि महाराज बहुत ही जल्दी प्रसन्न होते हैं। शाम को कितने बजे दीपक जलाना चाहिए शनिवार के, बताइए गुरुजी। तो शाम के समय आप जो है ध्यान से सुनिए, अगर आप सुबह दीपक चला जलाना चाहते हैं तो पाँच से दस बजे के बीच में जला सकते हैं, और अगर शाम के समय जलाना चाहते हैं शनिवार के दिन तो पाँच से सात बजे के बीच में दीपक जला सकते हैं। इसे बहुत ही शुभ माना जाता है। अगर उत्तर दिशा की तरफ मुंह करके दीपक का शनिवार के दिन जलाते हैं तो इसे शुभ माना जाता है और इससे हमारी इच्छा की पूर्ति होती है। उत्तर दिशा देवताओं की दिशा माने गए हैं। गुरुजी ये बताइए, एक रुपए का सिक्का तकिए के नीचे रख करके सोने से क्या होता है? आप में से अधिकतर लोग यही कमेंट कर रहे हैं। तो देखिए, अगर रात के समय में अगर आप शनिवार के दिन एक रुपए का सिक्का रख करके सोते हैं तो अवश्य ही धन लाभ मिलते हैं। ऐसा उपाय करने से आपकी सोई किस्मत जाग जाती है, आपको बिल्कुल ही धन लाभ मिलेगा। सबसे पहले आपको एक रुपए का सिक्का लेना है और इस एक रुपए के सिक्के को आपको चौबीस घंटे के लिए या दस घंटे के लिए सरसों के तेल में डुबा देना है। फिर इसे शनि महाराज को समर्पित कर देना है और इसे बाद में फिर आप जो है इसे तकिए के नीचे में रख करके सोना शुरू कर दीजिए। शनि महाराज की कृपा के कारण यह सिक्का आपके लिए एक प्रकार के कुबेर का कुंजी बन जाएंगे, अर्थात धन खींचने का चाबी हो जाएंगे। फिर आपके जीवन में अगर धन का भाव हो तो धन के भाव दूर हो जाते हैं। एक भाई ने हमें कमेंट करके पिछले टाइम पूछे थे, गुरुजी शनि महाराज के दस ऐसे कौन से नाम है जिसके जपने से मनोरथ की पूर्ति होता है, कामना की पूर्ति होता है। तो ध्यान से सुनिए, कोई भी महिला, चाहे कोई भी महिला हो, चाहे कोई भी पुरुष हो, चाहे कोई भी छोटे भाई क्यों ना हो, अगर शनि महाराज के केवल ये दस नाम जप लेते हैं, पूजा पाठ नहीं करते, कोई बात नहीं, सबको समय नहीं मिल पाते, तो केवल शनिवार के दिन भगवान शनि जी की ये दस नाम जप लेना, ये दस नाम जपने से ही सारे मनोरथ की पूर्ति होता है। अढ़ाइया लगे, साढ़े सात ही लगे, शनि के कुदृष्टि से बचना चाहते हैं, यह दस नाम आपके कल्याण करेंगे। अढ़ैया साढ़े साती जीवन में चले परेशानी, कष्ट, बाधा, तकलीफ, कोर्ट कचहरी का मामला, सारे समस्या से ये दस नाम आपको उबार लेंगे, बचा लेंगे और आपके जीवन में कभी भी किसी भी वस्तु का, किसी भी पदार्थ का, धन दौलत का कभी भी अभाव नहीं होने देगा। पहला शनि महाराज का जो नाम है कोड़ास्थ, इसे कोड़ास्थ के नाम से जानते हैं। दूसरा नाम है पिंगल, तीसरा नाम है बबरू, चौथा नाम है कृष्ण, पांचवा नाम है रौद्रांतक, छठवां नाम है यम, सातवां नाम है सौरी, आठवां नाम है शनिश्चर, नौवां नाम है मंद और दसवां नाम है पीपलाद। इसमें पिपलाद को अधिक महत्व कहेंगे। अगर शनि महाराज के दस नाम नहीं ले सकते तो शनिवार के दिन पिपलाद पिपलाद करके भी जपते हैं तो शनि महाराज बहुत प्रसन्न होते हैं और अपने साधक को सभी प्रकार के जो भी उनके जीवन में जो भी वस्तु प्राप्त करना चाहते हैं वह स्वतः ही सारे चीज देना शुरू कर देते हैं। शनिवार के दिन लोहा लोहे से बनी कोई भी चीज बिल्कुल ही घर में खरीद करके मत लाना, इस रिश्ते में कड़वाहट आती, इस बात का विशेष ध्यान रखना। और अगर आप शनिदेव की कृपा प्राप्त करना चाहते हैं तो लोहे से बनी हुई वस्तु का शनिवार के दिन दान कर सकते हैं। शनिवार को सात प्रकार के अनाज दान कर सकते हैं। सात प्रकार के अनाज में जैसे कि गेहूं, चावल, ज्वार, मक्का, बाजरा, चना और काली उड़द, ये चीज सात प्रकार के अनाज में शामिल है। इसका दान करते हैं तो इसे अति उत्तम शास्त्रों में भी कहे गए हैं। शनिवार को क्या दान नहीं करना चाहिए तो शनिवार के दिन सफेद वस्त्र का दान मत करना, चावल दान मत करना, दूध से बनी हुई वस्तु का दान मत करना, ठीक है, इस बात का विशेष ध्यान रखना। चावल दान करना चाहते हैं तो शनिवार के दिन किसी मनोकामना को बोल करके कर सकते हैं। बाकी सफेद कलर की चीजों को शनिवार के दिन हमारे शास्त्रों में दान करना निषेध बताएं, इससे शनि महाराज क्रोध होते हैं। शनिवार को दान करने से क्या होता है, वही शनि महाराज की कृपा प्राप्त होगा। सर्वप्रथम अब सभी दर्शकों को वीडियो समाप्त करने से पहले एक बात जरूर बता दूं, शनिवार के दिन हो सके तो छाया दान जरूर करना। कोई उपाय करे या ना करे, आपके जीवन में कैसा भी तकलीफ हो, जीवन में कैसा भी परेशानी हो, धन का अभाव हो, आपकी तरक्की नहीं हो पा रहे, सारे समस्या से जूझ रहे हैं, तो शनिवार के दिन छायादान जरूर करना। छायादान किस प्रकार से किया जाता है, छायादान कब करना चाहिए, तो अगर शनि के बुरे प्रभाव के जीवन में चल रही हैं तो आप जो है छायादान करना शुरू कर दीजिए। अगर कोई कार्य सफल होते हुए रुक जाते हैं, वो कार्य सफल नहीं हो पा रहे तो समझ जाइए शनि की कुदृष्टि लगी है। और बिल्कुल ही हर मनुष्य को शनि सताता है, इसमें संदेह नहीं, तो छायादान कर सकते हैं। छायादान का अर्थ होता है अपने छाया का दान करना। तो शनिवार को एक कांसे की कटोरी में सरसों का तेल लेना और एक रुपए का सिक्का उसमें डाल करके उसमें अपनी परछाई को देखना और जा करके इस तेल को किसी ब्राह्मण को या फिर शनि मंदिर में जा करके छोड़ करके आ जाना। किसी ब्राह्मण को दान कर देना, गरीब को दान कर देना या फिर शनि मंदिर में छोड़ करके आ जाना। क्योंकि जो छाया है ये मा, जो छाया माता है ये भगवान शनि की माँ कहे गए हैं। छाया दान करने से शनि महाराज अत्यंत प्रसन्न होते हैं, बहुत ही ज्यादा प्रसन्न होते हैं। चाहे आप शनि के नाम ले या न ले, पूरे जीवन काल में अगर एक बार भी अगर आपने छाया दान कर दिए तो आपके जीवन में शनि महाराज कभी भी धन का अभाव नहीं होने देगा, कभी भी फिर आपको दोबारा परेशान नहीं करेगा, कोई भी आपको किसी भी प्रकार के शनि महाराज जो कष्ट नहीं पहुंचाएगा। तो छायादान जरूर करना। आशा करता हूं शनिवार के शनिवार के दिन जितने भी शनिवार शनिदेव को प्रसन्न करने का संपूर्ण जानकारी इस वीडियो के माध्यम से बताऊं, ये जानकारी आपके जीवन में कल्याणकारी साबित जरूर होंगे, मंगलमय साबित जरूर होंगे। हमारे चैनल का मकसद है जनहित एवं जन कल्याण करना। अगर आपके मन में कोई डाउट रह गया, कोई क्वेश्चन रह गया तो कमेंट बॉक्स में बिल्कुल ही पूछे, आपकी मदद की जाएगी। ऑनलाइन आऊंगा तो आपकी मदद करूंगा। तो यह जानकारी कैसा लगे हमें जरूर बताना, इस वीडियो को आगे शेयर करना न भूलना। धन्यवाद, नमस्कार, जय शनिदेव।